सैया तो कमाल का, बातें भी कमाल की, लगा रंग जो तेरा, हुई मैं कमाल की।
एजेंडा Aaj Tak 2023 के खास मेहमान बने पलक और मिथुन।
धन पायो रुत मिलन की लायो, प्रेम रतन।
सज गई सुरों की महफिल।
आंखें तेरी कितनी हसीं के इनका आशिक
दिखी मियाँ बीवी की केमिस्ट्री।
तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो।
भाई हर साल की तरह इस साल भी एजेंडा Aaj Tak 2023 का शानदार आगाज हो चुका है, जिसमें आज खास मेहमान बनकर पहुंचे हैं सुरीली जोड़ी पलक और मिथुन। तो चलिए करते हैं खास मुलाकात पलक और मिथुन से, जहां छिड़ेंगे सुर, होंगी ढेर सारी बातें, दिखेगी मियाँ बीवी की केमिस्ट्री। तो आइए करते हैं पलक और मिथुन से खास बातचीत।
तो आप सब जानते हैं पलक की जितनी खूबसूरत आवाज है उतनी खूबसूरत ये भी है और उतना ही खूबसूरत इनका व्यक्तित्व भी है। व्यक्तित्व के बारे में तो हम बात करेंगे। सेशन का नाम हमने मिथुन बहुत ही कमाल का रखा है, चुनकर। पब्लिक के सामने ये कई बार कह चुकी हैं और लोगों को कहती रही हैं, कौन तुझे यूं प्यार करेगा। क्या घर में कभी उन्होंने कहा है? सेशन का नाम यही है दरअसल, कौन तुझे यूं प्यार करेगा। पलक गाकर सुनाएंगे सुरीले आवाज में या फिर कुछ बोलकर? Now all yours.
गाकर ही सुना देती हूँ।
प्लीज, यही तो चाहते हैं सब। <laughs> तालियां, जोरदार तालियां।
तू आता है सीने में जब जब सांसें भरती हूँ, तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती हूँ। हवा के जैसे चलता है तो मैं रेत जैसे उड़ती हूँ। कौन तुझे यूं प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ।
ला रा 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 रा, हम्म। जोरदार तालियां। और एक इंटरेस्टिंग सवाल भी कर देता हूं। मिथुन सर थे आपके पहले, तो मिथुन सर से मिसेस मिथुन बनकर जिंदगी का जो सफर है आपका, मेलोडियस तो जा ही रहा होगा ऑफकोर्स, सबको पता है। कैसे हो गया ये सब एकाएक सर से फिर मिसेस मिथुन? आप सैकड़ों आपने गाने दिए बॉलीवुड को, अभी तक आप लगातार दे रहे हैं। आप बहुत सौम्य हैं, जेंटलमैन हैं, कहा जाता है कि आप बहुत कम बोलते हैं, लेकिन आपका काम बोलता है। जोरदार तालियां मिथुन के लिए प्लीज।
और पब्लिक चाहेगी कि आप भी थोड़ा सुरीले अंदाज में ही कुछ शुरुआत कर दें, क्योंकि आप बॉलीवुड के राइटर हैं, आप म्यूजिक कंपोजर हैं, डायरेक्टर हैं, लिरिसिस्ट हैं, सिंगर भी हैं, कुछ छोड़ा ही नहीं आपने, तो प्लीज गाकर ही सुना दीजिए।
अ, जितने लोग यहाँ पर बैठे हैं आप सभी को नमस्कार। बहुत, अ, आनंद आया है यहाँ पर आकर। और, अ, जैसे बात आपने, अ, मेरे और पलक के इस रिश्ते की की, तो, अ, जिस फिल्म में हम, हमारी मुलाकात हुई, अ, जिसमें मैंने गीत बन, लिखा और बनाया, उनने इसका एक अंग गाया भी है, मैं उसके एक, एक पंक्ति सुनाता हूँ। वो गीत है कि है, हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएँगे तो खुद से ही हो जाएँगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो।
ओह, ये इनके लिए था,
ये सारे देश के लिए था।
क्या बात है। तो देश की जनता आपको देख रही है और तालियां आपके लिए बजा रही हैं। आ, बहुत कम लोगों को पता होगा कि पलक अपने गानों के जरिए सोशल कॉज में बहुत ज्यादा आई हैं, और जो छोटे-छोटे बच्चे हैं जो दिल की, आ, आ, बीमारी से ग्रसित हैं, 700 से ज्यादा बच्चों की अब तक इन्होंने मदद की है। भारत में नहीं विदेशों में भी कंसर्ट करती हैं, और जितना भी उनका फंड होता है वो उन बच्चों को वो डेडिकेट करती हैं। जोरदार तालियां, क्योंकि अपने लिए तो सब जीते हैं, दूसरों के लिए जीना कुछ और ही सुकून देता है। पलक, ये जर्नी थोड़ा सा बताएं।
Um, सो आप लोगों में से काफ़ी सारे लोगों को पता है मेरे मिशन, मिशन के बारे में, क्योंकि बहुत सारे चेहरे यहाँ पर हैं जिन्होंने मेरे मिशन को बहुत ज़्यादा प्रचारित प्रसारित किया और इसी वजह से आज आंकड़ा जो है, अ, मदद का वो पहुँच गया है, अ, 2898 बच्चों तक।
गूगल थोड़ा पीछे बोलूंगा, अपडेट कर लें।
अ, मैं जब भी कॉन्सर्ट करती हूँ, अ, मेरे कॉन्सर्ट का सारा रेम्यूनरेशन, सारी राशि उन बच्चों की सर्जरीज़ के लिए जाता है जो कि हृदय रोग से पीड़ित हैं। और जब शुरुआत की थी मैं 8 साल की थी, अब इतने लंबे समय तक चल जाएगा मिशन जो एक छोटी सी पहल के तौर पर शुरू हुआ था, बिल्कुल नहीं पता था, लेकिन आज मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद बन गया है।
जोरदार तालियां। और आप सब अरिजीत सिंह के बहुत दीवाने हैं। आप में से बहुतों को पता होगा लेकिन शायद नहीं पता होगा, मैं इसलिए चर्चा छेड़ दिया। मिथुन यहाँ पर बैठे हैं, भारत के जाने माने टॉप म्यूजिक डायरेक्टर हैं, कंपोजर हैं। अरिजीत सिंह को ब्रेक देने वाले हैं क्या? एम आई राइट और नॉट? खुलकर बोलिए इस मंच पर, सवाल मेरा भी है और ये सबका है।
देखिए, मैं एज एन आर्टिस्ट जो शब्द है काफ़ी जो इस्तेमाल किया जाता है, अ, जो ब्रेक शब्द से मैं इतना, मैं उससे, अ, वाकिफ़ या मैं उससे रिलेट नहीं करता। मुझे लगता है एक आर्टिस्ट जो है वो अपनी बात कहता है और उसका एक निर्धारित समय होता है, एक निर्धारित गीत होता है। तो बहुत कुछ लोग जानते भी होंगे कि तुम ही उससे पहले मैंने अरिजीत को जो गाना गवाया था वो भी उतना ही खास गाना है, दिल संभल जा ज़रा फिर मोहब्बत करने चला है तू।
हो जाए दो लाइन।
<laughs> ये हम कर लेंगे बाद में। लेकिन मुझे लगता है कि जब, जब हुनर अरिजीत के स्तर का हो, जब वो, वो उतनी गहराई हो, उतना असर हो, तो रास्ता बन ही जाता है। और मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे अपने गीतों के लिए कितनी इतनी सुरीली और इतनी असरदार आवाज़ मिली जो आज पूरी दुनिया भर में अरिजीत सिंह कहलाती है। एक गीत जो होता है, जैसे इस गीत की खासियत मैं लोगों से बताना चाहूँगा कि ये जो गीत होते हैं ये इतने खास इसलिए बन जाते हैं क्योंकि कई बार ये जो ये जो मंज़र है, ये जो जज्बात है, ये जो बातें हैं, ये हमारे रोज़ के जीवन में हमारे सामने है, लेकिन एक गीत जो है एक गुलदस्ते की तरह उसको प्रस्तुत कर देता है। तो जैसे ये गीत लिखा है सईद कादरी साहब ने, वो भी इस गाने में उतने ही बड़े, उतने ही मजबूत खंबे हैं जितने मैं या अरिजीत।
जबरदस्त,
और उन्होंने जैसे लिखा है कि जिस राह पे है घर तेरा, अक्सर वहाँ से हाँ मैं हूँ गुजरा, शायद यही दिल में रहा तू मुझको मिल जाए क्या पता। तो देखिए ये जो है इस इस मोड़ से हम सब गुजरे, हम सब किसी ना किसी उस इस राह से गुजरे हैं जहाँ पर शायद हमें वो खिड़की खुली मिले या वो दरवाज़ा हमें खुला मिले। ये सारे फैक्टर्स मिलकर जो है एक गीत को कामयाब बनाता है। और मुझे लगता है कि मोहम्मद इरफान की आवाज़ भी इस गाने में है और अरिजीत, सईद कादरी, मैं, और अभी आपने भी जो इस तरीके से गाया है, I think ये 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 माहौल यही बना देता है।
बहुत अच्छा। कोशिश की मैंने, Thank you. लेकिन पलक, आपके लिए इन्होंने तो बोल दिया कि तमाम किस तरह से एक गुरु से, सर से आप मिसेस पे चली गई, तो ये सब कुछ देखने के बाद आप, मुझे लगता है कि आपने सारा धन पा लिया, प्रेम रतन धन पा लियो। प्लीज जोरदार तालियां प्रेम रतन धायों के लिए, इन्हीं की आवाज है खूबसूरत, और बोलने से अच्छा है कि दो लाइन सुरीले हो जाएं।
अ, लेकिन जिस तरह आपने कहा, मैंने वाकई में अ, प्रेम रतन अ, के रूप में धन पा लिया है अ, इन्हें पाकर, because I feel that I am truly truly blessed, because इतने अच्छे इंसान हैं, इतने गुणी हैं, अ, मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, इंकरेज करते हैं। सो हाँ, ये गाना मैं इन्हें ही डेडिकेट करती हूँ। सैया तू कमाल का, बातें भी कमाल की, लगा रंग जो तेरा, हुई मैं कमाल की। पायो रे पायो रे पायो रे पायो रे पायो, पायो रे पायो रे पायो रे पायो रे पायो, पायो रे पायो रे पायो रे पायो रे पायो रे। प्रेम रतन धन पायो, प्रेम रतन धन पायो, रुत मिलन की लायो, प्रेम रतन, प्रेम रतन धन पायो मैंने, प्रेम रतन धन पायो।
क्या बात है, जोरदार तालियां।
मिथुन, आ, मुझे याद है कि मुझे लगता है कि आ, जितने भी युवा हैं, एक तो आप, आपकी शिकायत नहीं, वो प्यार से शिकायत लोग करते हैं कि आप रुलाते बहुत हैं अपने गानों से, क्योंकि सीधा आपके गाने दिल को, रूह को छू लेते हैं और युवाओं के बीच बहुत आप पॉपुलर हैं। जितने भी अभी लेटेस्ट मुझे लगता है गदर टू भी आपने की है, गदर टू से जुड़ी कुछ आप बताएंगे? और आशिकी टू तो है ही आपका।
देखिए, जो पहले आपका सवाल है, मुझे ऐसा लगता है कि मैं लोगों को नहीं रुलाता। मुझे लगता है कि जीवन जो है अपने आप में जितना सुंदर है उतना कठिन भी है, और ये जो आंसुओं का जो दरिया है ये हम सब के अंदर है, ये एहसास जो है हम सब के अंदर कहीं ना कहीं है। अ, मेरा गीत जो है वो सिर्फ उसका एक, एक बहाना बन जाता है जहाँ से I think मुझे लगता है ये, अ, ये एहसास निकलते हैं। आपने गदर टू का जिक्र किया।
राइट
अ, जब गदर टू का संगीत करने के लिए अनिल शर्मा जी, जो बहुत, अ, सम्मानित निर्देशक है हमारे देश के, जब वो आए तो उन्होंने कहा कि मिथुन करना चाहोगे, और, अ, मुझे लगता है जब आप किसी भी आइकॉनिक साउंड ट्रैक को आप या किसी आइकॉनिक, अ, क्रिएशन को जब आप री अटेम्प्ट करते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि आप उसकी, उसकी, उसकी मान, उसकी मर्यादा को समझ के, उसकी गरिमा को समझ के आप उसके प्रति बढ़े। अ, ये प्रश्न तब भी आता जब मैंने आशिकी टू का संगीत किया था, क्योंकि आशिकी वन जो है, अ, वो एक अपने आप में एक बहुत चर्चित और बहुत, अ, माना हुआ साउंड, आ, एल्बम था। अ, उससे मेरे फादर नरेश शर्मा जी वो भी जुड़े थे, लोग ये भी जानते हैं, और मैंने, अ, वहाँ से भी वो विरासत मुझे मिली।
जी, I think Pyarelal जी भी हैं चाचा आपके,
जी, मेरे ताया जी लगते हैं।
लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जोड़ी, उनमें से प्यारेलाल जी इनके चाचा हैं
तो जो उनसे मुझे मिला है, मुझे, अ, नाम से ज़्यादा जो मुझे मिला है वो मुझे सीख मिली है, क्योंकि मुझे लगता है जो सीख मिल जाए तो आदमी अपना नाम बना ही लेता है। तो इसलिए गदर टू पर भी जब मैं उसके ओर बढ़ा तो मैंने देखा कि मैं उसको बड़े इज्जत की के, के साथ जब मैं उसके प्रति बढ़ा कि मुझे उसकी महिमा को जो है कहीं पर भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, उसके दर्जे को जो है संभाल कर काम करना है, तो मुझे लगता है फिर हौसला आ ही जाता है करने में।
जी। आपको, अ, कौन सा आपको लगता है कि ब्रेक, एक मुझे याद है 2005 में आपने, अ, ब-, आतिफ असलम को भी ब्रेक I think दिया था, वो ओरिजिनल सॉन्ग उन्होंने गाया था और गाया था आपने, स्क्रैच था या क्या, उसके बारे में थोड़ा बताएंगे? बहुत हिट था वो गाना, तब आप पहली बार आए थे सुर्खियों में।
जी, ये बात है 2005 की, और बहुत सारे लोग शायद नहीं जानते होंगे कि, अ, जहर फिल्म थी, उसके निर्देशक थे मो-, मोहित सूरी, और जो बहुत चर्चित गाना हुआ I think देश दुनिया भर में, जिसका नाम था वो लम्हे वो बातें।
जोरदार है।
तो ये गाना जो है एक्चुअली, अ, अडेप्ट किया था मैंने, इसकी धुन मेरी ओरिजिनल नहीं है, ये धुन जो है वो सरहद पार से आई थी। लेकिन, अ, सीखने वाली बात ये है कि अ, जो उसका जो वर्जन जो बहुत कामयाब हुआ पूरी, अ, पूरी दुनिया में, वो वर्जन जो है वो भारत में बनाया गया था। तो, अ, जब एक कोई रॉ चीज़ आती है, वो किसी भी मिट्टी से आए, किसी भी फोक से आए, लेकिन मुझे लगता है कि हम जब हिंदी फिल्म संगीत की बात करते हैं, उसकी एक सभ्यता है, उसकी, उसके कुछ नियम हैं, उसका एक ढांचा है, और उसको समझ के उसको प्रस्तुत करना बहुत ज़रूरी है। इन बा-, इन चीज़ों के बारे में बातें कम होती है, लेकिन मुझे लगता है कि हमारा भारतीय सिनेमा और संगीत जो है उसकी मर्यादा बहुत,
तो लोगों को एक बार याद दिला देंगे कौन सा वो गाना था, दो लाइन
अ, बोल हमें आप you want to sing it?
दोनों एक साथ,
नहीं, मैं जी, पर मैं अपनी बात पहले पूरी कर देता हूँ।
ये तो कमाल की बात होगी दोनों अगर साथ गा देंगे हमारे दर्शकों के लिए। जी जी,
मुझे ऐसा लगता है कि, अ, इन चीज़ों के बारे में बात कम होती है। अ, भारतीय सिनेमा अपने आप में एक इंस्टीट्यूशन है और, और दुनिया भर में उसका रुतबा बहुत बड़ा है।
राइट
तो मुझे लगता है आने वाली पीढ़ी को जो है, आने वाले संगीतकारों को, आने वाले म्यूजिशियंस को ये बात समझना बहुत ज़रूरी है, और इन, इसकी मर्यादा और इनके नियम को लेकर हम आगे बढ़ेंगे तो मुझे लगता है तो हमारा फ्यूचर जो है बहुत रोशन होगा।
राइट,
वो लम्हे वो बातें कोई न जाने, थी कैसी रातें हो बरसातें, वो भीगी भीगी यादें, वो भीगी भीगी यादें।
तालियां। लेकिन आप यहाँ भी इन्होंने म्यूजिक कंपोजर का काम कर दिया, डायरेक्टर का, और सिंगर से गवा दिया, खुद ये चुप हो गए। आज चलते चलते हमारे दर्शकों के लिए अगर एक साथ कोई और एक गाना, अच्छा एक छोटा सा सवाल, अगर आप खुद को पसंद करती हैं, आप एज अ सिंगर, वो दूसरा सिंगर अभी कौन है बॉलीवुड में जिसको आप लाइक करते हैं?
आ, मुझे श्रेया जी बहुत पसंद है, श्रेया घोषाल जी।
श्रेया जी की कौन सा वो गाना?
एक्चुअली श्रेया जी और मैंने एक फिल्म में एक साथ गाया है, तो उस फिल्म में जो मेरा वाला गाना है वो मैं गाती हूँ।
ठीक है,
तू ही ये मुझको बता दे, चाहूँ मैं या ना, अपनी तो दिल का बता दे, चाहूँ मैं या ना, इतना बता दूँ तुझको चाहत पे अपनी मुझको यूं तो नहीं इख्तियार, फिर भी ये सोचा दिल ने अब जो लगा हूँ मिलने, पूछूं तुझे एक बार, ओ, तू ही ये मुझको बता दे, चाहूँ मैं आना।
मिथुन ने बता दिया पहले कि आप खूब जोरदार तरीके से उनको चाहिए। मिथुन, चलते चलते आपका वो सिंगर जो खुद के अलावा, अपनी बीवी के अलावा, Palak Muchhal के अलावा जिसको आप लाइक करते हैं, एक मेल वॉइस और एक फीमेल वॉइस,
किसी एक का नाम लेना मुश्किल होगा, लेकिन पता नहीं इस मंच पे, अ, बैठ के मुझे के के सर की बहुत याद आ रही है आज।
सबके फेवरेट, आप सुनना चाहेंगे के के जी को? तालियां।
तो, अ, के के सर के साथ मैंने एक गाना किया था 2007 में। अ, वो कुछ ऐसे जाता है कि उसका अंतरा है कि मेरे कांधे पे सिर को झुकाना तेरा, मेरे सीने में खुद को छुपाना तेरा, आके मेरी पनाहों में शाम सर कांच की तरह वो टूट जाना तेरा। ओ आज भी जब वो मंजर नजर आते हैं, दिल की वीरानियों को भुला जाते हैं, दर्द में भी ये लब मुस्कुरा जाते हैं, बीते लम्हे हमें जब भी याद आते हैं दर्द में।
तालियां। I think composition भी आप ही की है। रूह तक आपने छुआ। और के के, अ, ऐसे हैं जिनको आप कभी भी सुन लीजिए, सुबह से लेकर शाम तक, शाम से लेकर रात तक, आप थकते नहीं हैं, वो ऐसी आवाज़।
Thank you so much for your compliment. But मैं जब ढाई साल की थी तब से मैं चाहती थी कि मैं एक प्लेबैक सिंगर बनूँ, एक सक्सेसफुल सिंगर बनूँ। और जब अब uh, इतने अच्छे गाने मिल रहे हैं, सब इतना अच्छा चल रहा है, so I just want to focus in one area. और वैसे भी मुझे लगता है मुझे में एक्टिंग स्किल्स नहीं होंगे।
आज भी बहुत सारे ऐसे, अ, अच्छे अच्छे निर्देशक हैं और बहुत, अ, सारे बहुत अच्छे ऑफर्स जो है इनको, अ, एक्टिंग के लिए अभी भी आता है, लेकिन, अ, बात वही है कि, अ, अ, एकांत में भी इनका नज़रिया वही है कि संगीत जो है वही इन, इन, इनकी प्रेरणा है, वही इनकी स्तुति है, और उसके लिए ये कोई दूसरा रास्ता कभी नहीं, कभी नहीं लेंगे।
एक हम सब की तरफ से मेरा सवाल, हम सब इसलिए लगा दिया कि सिर्फ मैं नहीं हूँ। गृह मंत्रालय हमेशा से बहुत, अ, जिम्मेदारी वाला और सबसे मजबूत होता है, अ, डिपार्टमेंट। घर में किसकी चलती है? ऑफ कोर्स
इनकी चलती है। <laughs>
आपकी या चलेगी भी नहीं, किसी की चलती नहीं है I think, है ना पलक? लेकिन जितनी सौम्य दिखती हैं और, अ, जितनी आपने, अ, सोशल कॉज भी किया, जो भी अब सामने हमने आंकड़े आपने बताए 2000 से ज़्यादा, और सब आपके लिए तमाम मैसेजेस हमने पढ़े उन लोगों की तरफ से जिनकी आपने हेल्प की है, करोड़ों रुपए डोनेट आपने किया है, और मिथुन केस में पूरी भागीदारी है, क्योंकि, अ, जब कपल आप हस्बैंड वाइफ लेकर चलते हैं एक साथ, तो क्या इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग, अ, दुनिया के लिए एक मैसेज गाकर दोनों एक साथ प्लीज। अब हम वाइंड अप की तरफ हैं।
चलती है लहरा के पवन के सांस सभी की चलती रहे, लोगों ने त्याग दिए जीवन की प्रीत दिलों में पलती रही, कि प्रीत दिलों में पलती रहे। दिल वो दिल है जो औरों को अपनी धड़कन देता है, मधुबन खुशबू देता है, सागर सावन देता है, जीना उसका जीना है, जो औरों को जीवन देता है।
खूबसूरत आवाज। मिथुन, दो मिनट है हमारे पास, वो आपके लिए छोड़े हमने। मैंने सुना किशोरदा आपको बहुत पसंद है,
हाँ जी बिल्कुल, बहुत पसंद है किशोर दा, पर मैं समझ गया आप किस तरह।
तो चलते चलते क्या किशोरदा के साथ ही?
नहीं, मैं, मे-, मेरे जीवन का एक बहुत, अ, महत्वपूर्ण गाना है जो मैंने 2007 में बनाया था। मैं उस वक्त, अ, अ, केवल 20 वर्ष का था और वो गाना आई थिंक हम सबके दिलों में कहीं ना कहीं है। वो गीत ये है कि
आँखें तेरी कितनी हसीं के इनका आशिक मैं बन गया हूँ, मुझको बसा ले इनमें तू। मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला, मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला।
आई होप आप लोगों ने बहुत एंजॉय किया होगा और, अ, मिथुन और पलक यहाँ पर आए और, अ, इस मंच का आपने शोभा बढ़ाया। बहुत बहुत धन्यवाद और एजेंडा Aaj Tak में आने के लिए। और हम जितने भी हमारे मेहमान आ रहे हैं उनको इस तरफ लेकर चलते हैं, क्यों जानते हैं? 2023 के लिए, अगले साल के लिए आपका एजेंडा क्या है, हम एक आपसे सवाल पूछते हैं और आपको यहाँ लिखना होता है स्क्रीन पर। और प्लीज।
तो भाई हर साल की तरह इस साल भी एजेंडा Aaj Tak 2023 में राजनीति, मनोरंजन और खेल के साथ-साथ और भी कई विषयों के दिग्गज Aaj Tak के इस महामंच पर चर्चा करेंगे। मुंबई से ब्यूरो रिपोर्ट।
हम तो लेकर आते ही हैं आपके लिए 24/7 एंटरटेनमेंट। तो अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आया है, आप इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं ना, तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan, जहां लेकर आते हैं हम आपके लिए नॉन स्टॉप एंटरटेनमेंट।